नवरात्रि में माँ कात्यायनी देवी की कहानी। नवरात्रि के छठे दिन माँ कात्यायनी की पूजा अर्चना करके उपासना करने की विधि रही है और माँ आस्था के साथ पूजा से खुश होती हैं और संपूर्ण प्रकार के कष्टों से छुटकारा देती है। देवी को नवरात्रि के छठे दिन पूजा जाता है। कत्र गोत में विश्व प्रसिद्ध महर्षि कात्यायन के घर माँ भगवती पारंबा की उपासना की और कठिन तपस्या की। उनकी इच्छा थी कि उन्हें पुत्री प्राप्त हो। माँ भगवती ने उनके घर में पुत्री के रूप में जन्म लिया, इसीलिए मैया कात्यायनी कहलाई। इनका गुण शोध कार्य है, इसीलिए इस वैज्ञानिक युग में कात्यायनी का महत्व सर्वाधिक हो जाता है। इनकी कृपा से ही सारे कार्य पूर्ण होते हैं। वैद्यनाथ नामक स्थान पर प्रकट होकर इनकी पूजा की गई। माँ कात्यायनी अमोघ फलदायिनी है। माँ की कृपा पाने के लिए कृष्ण को पति रूप में ब्रज की गोपियों ने इन्हीं देवी की पूजा अर्चना की। यह पूजा कालिंदी यमुना के तट पर की गई, इसीलिए ब्रजमंडल की अधिधात्री देवी के रूप में प्रतिष्ठित हुई हैं। इनका स्वरूप अत्यंत भव्य और दिव्य है। ये स्वर्ण के सिंहासन पर चमकीली और भास्वर हैं। इनकी भुजा चार हैं। दाईं तरफ का ऊपरी हाथ अभय मुद्रा में है तथा नीचे वाला हाथ वर मुद्रा में है। माँ के बाईं तरफ के ऊपरे वाले हाथ में तलवार और नीचे वाले हाथ में कमल फूल सुशोभित होता है। माँ का वाहन भी सिंह है। इनकी उपासना और आराधना से भक्तों को बड़ी आसानी से अर्थ धर्म का मोक्ष यानी चार प्रमुख फलों की प्राप्ति होती है। माँ की कृपा से रोग, शोक, संतान, भय नष्ट हो जाते हैं। जन्मों जन्मों के समस्त पापों का नाश हो जाता है। इसलिए माँ की उपासना श्रद्धा और सच्चे मन से करने से रोगी के सभी दुख नष्ट हो जाते हैं। दुनिया का कौन सा ऐसा फल है जिसे माँ प्रदान नहीं कर सकती? बस माँ के लिए सच्ची आस्था होनी चाहिए। माँ भगवती कात्यायनी की जय हो। ओम जय अम्बे जगपालिनी, करुणा विनय हर बार, सकल मनोरथ दुख दूर करिए, मम सुनिए मातु का। जय माँ।